हाई फ्रेंड्स वेल्कम बाक टो माय चानल आज मैं आप लोग के साथ कच्छी के रेसिपी शेयर करने जारी तो भीना टाइम इसके चली स्टार्ट करते हैं मैंने चार केरी ले लिया है बड़े साइज में और यह खटी वाली केरी नहीं है अगर आपके खटी वाली केरी होगी तो आपको बाद में शुगर आट करनी पड़ी कि तो पहले मैं बता देतू आपको मैंने इडली के बरतन में इसे बॉल करने के लिए रग दिया है आप 10-15 मिलिट्स लगेगा अच्छे से यह बॉल हो जाएगी आप देख सकते कितना अच्छे से केरी बॉल हो चुकी है आम हमारा गल चुक है अंदर से लूज हो जाना चाहिए वह इस तरीके से आपको बॉल करना है बाद मैं मैंने इसे पानी से अलग कर लिया है फिर मैं इसे सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करिए और जितना उसे के शेयर करिए तो देख सकते हैं आप कितना अच्छे से यह पील हो चुका है पूरा गल चुका है अंदर से तो हमें से सप्रेट कर लेना है मैं चले सप्रेट करके आपको बता देतू गुटली जो होग मैंने मिकसर के ग्राइं में सारा जितना पील मेरा निकला थै मैं दे on I am i cancer के ग्रैंडर में डाल दे इसके बाद मैं इसके नप दीना के पत्ते आट कर देंगा आपको फ्रश पुदीना के पत्ते आड कर देना फिर आपको वन टीस्पुन से थोड़ा से कम जाना नमक आट क कर दीजिए आपको इसके इंदे हलका सा जीरा आड़ कर देना टेस्क काफी अच्छा आएगा इसके बाद आपको बस इसे ग्राइंड कर लेना है अच्छे से इसको पानी मत डालिए थोड़ा मोटा ही पेस्ट बना कर रखेगा आप देख सेते किस तरीके की कांसिस्टेंसी हो आपको जितना पेस्ट चाहिए होगा जितना आपको शर्बत बनाना आप उतना पेस्ट ले लीजिए मैंने चार से पांच टीस्पून लिया है उसके बाद इसके नहीं आप चिल्ड वाटर आप कर दीजिए आप आइस क्यूब्स भी डाल दीजिए बस हमारा शर्बत बनकर तयार हो गया मैं आपको प्लेटिंग करके दिखा दे क्यों आप काफी बहुत अच्छा टेस्ट करता है और गर्मियों का मैं तो बहुत अच्छा लगे गई पीने का आपकी बॉडी को बहुत हाइडरेटेड रखेगा अलका से मैंने कुछ पुदीना के पत्ते के साथ इसे इक नगाली गाणिश कर दिया और जो मेने बाकी की प्यूरी बच गई थी व्य थी तोर करके रख दूगी ऐ इस कंटेनर में आप कंटेनर में आपको सब्सक्राइद करके सकते हैं कुछ आपको one वीक तक आप राम से इसे use कर सकाई जब का मन करे तब आप इसे बनाईये बस पानी आप मिक्स करिए आपका शर्बत बनकर तयार हो जाएगा तो इसी तरीकी साथ बहुत ही सिंपल सी रेसीपी मैंने आपके चाहर शेयर करिए तो अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो फ्लीज मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और अपने फैमली और फ्र झाल